हेलो फ्रेंड्स, आज हम पोएम पढ़ेंगे Ice And Fire. तो Ice And Fire ये जो पोएम है वो Edmund Spenser ने लिखी है। तो सबसे पहले हम इस पोएम के बारे में बात करते हैं कि ये पोएम है वो Edmund Spenser की है। उन्होंने आ, ये एक sonnet के रूप में पोएम लिखी है। sonnet के रूप में, sonnet मतलब जो फोर्टीन लाइंस की जो पोएम होती है एक फिक्स राइम स्कीम के साथ में, उसको sonnet बोलते हैं। sonnet के बारे में मैंने अलग से भी वीडियो में बता रखा है। तो ये जो sonnet है वो Spenserian sonnet है और इसकी जो राइम स्कीम है, राइम स्कीम मतलब जो हम ये जो लास्ट वर्ड होता है पोएम का, उस लास्ट वर्ड से हम एक राइम स्कीम निकालते हैं। जैसे ये फायर, इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है उसके अकॉर्डिंग हम निकालते हैं। जैसे ये फायर हम बोल रहे हैं इसको फायर, तो ये इसको हमने ए मान लिया, ये ग्रेट, इसको बी मान लिया। अब fire desire same scheme rhyme scheme यहाँ पे बन रही है, एक तुकबंदी हो रही है फायर के साथ में डिजायर, तो ये वापस से इसको ए बना लिया। ग्रेट ये ट्रीट से हो रहा है तो इसको हमने बी वापस से मान लिया। तो इस प्रकार से देखो ये जो है ए, इसको बी मान लिया हमने, और ऐसे ही फायर से ये डिजायर हो रहा है, इसको वापस से ए मान लिया, गेट और एंट्रेट, तो इसको वापस से हमने बी मान लिया। इस प्रकार से देखो नीचे जैसे हीट है, फिर कोल्ड है, फिर स्वीट, मैनफोल्ड। तो कोल्ड, कोल्ड है वो, ये जो हीट है, हीट है वो ग्रेट से मिल रहा है तो ये वापस से बी आ गया। इसकी जो राइम स्कीम है वो ए बी ए बी, फिर ये देखो बी है तो हीट है वो ग्रेट एंड ट्रीट इससे मिल रहा है तो इसको बी बी बोलेंगे अपन। ये कोल्ड है वो बी से, ए और बी दोनों से अलग है तो इसको हम सी बोलेंगे। और ऐसे ही ये जो स्वीट है वो हीट से मिल रहा है तो ये वापस से क्या हो गया बी। कोल्ड और मैनिफोल्ड ये सेम साउंड अपना प्रोनाउंस हो रहा है तो ये हो गया सी। तो A B A B B C B C और इसी प्रकार से नीचे सी डी सी डी और फिर लास्ट वाला ई आएगा। तो हमने जो स्टार्टिंग के जो एट लाइन का जो ऑक्टेव है, जो एट लाइन का जो स्टेंजा होता है ना उसको ऑक्टेव बोलते हैं, और जो सिक्स लाइन का स्टेंजा होता है उसको सेस्टेट बोलते हैं। तो ये जो एट लाइन का जो ऑक्टेव है इसकी राइम स्कीम तो हमने देख ली। अब ये जो पोएम है Ice And Fire, ये जो पोएम है इसके पोएट कौन है, Edmund Spenser. और इन्होंने क्या है, Edmund Spenser ने एक कलेक्टिव एक सीक्वेंस लिखा है sonnet का, एमोरेटी जिसका नाम है। उस एमोरेटी के अंदर उन्होंने 89 sonnet लिखे हैं। और ये जो Ice And Fire ये जो sonnet है, ये sonnet इसके अंदर तीसवां sonnet है। टोटल उन्होंने कितने लिखे हैं, 89। और ये Ice And Fire है वो तीसवां sonnet है। और किस में लिखा है, एक एमोरेटी नाम से sonnet की सीक्वेंस है उसके अंदर इन्होंने लिखा है।
तो इसमें इन्होंने क्या बताया है कि तुलना करते हुए उन्होंने बोला है कि ये जो उनका, उनकी जो बिलव्ड है, उसकी जो प्रेमिका है, वो प्रेमिका बर्फ़ के समान है, खुद को फायर के समान बताया है। थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शन है वो इसके अंदर बताया गया है जो लवर है, बिलव्ड है, उन दोनों के बीच में। तो देखो इस प्रकार से हम इस पोएम को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लाइन से पढ़ना शुरू करते हैं अपन। My love is like to ice and I to fire. तो यहाँ पे जो पोइट है वो बता रहे हैं कि माई लव, मेरा जो प्रेम है, यानी कि मेरी जो बिलव्ड है, मेरी जो प्रेमिका है, वो किसके समान है? आइस के समान है, बर्फ़ के समान है। एंड आई टू फायर, और मैं किसके समान हूँ? फायर के समान। तो देखो लाइक और सो एज जहाँ पे आ जाता है तुलना करते हुए, वहाँ पे सिमिली फिगर ऑफ स्पीच होता है। मैंने अलग से एक प्लेलिस्ट में सारे फिगर ऑफ स्पीच डाले हुए हैं, आप वहाँ से फिगर ऑफ स्पीच को अलग से पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, ये सिमिली फिगर ऑफ स्पीच है, तुलना करी है, साथ में मेटाफर का यूज भी इसमें किया है। तो देखो my love is like to ice, कि मेरा जो लव है, मेरा जो प्रेम है, मीन्स मेरी जो बिलव्ड है, वो बिलव्ड किसके समान है? आइस के समान है। एंड आई टू फायर, और मैं कैसा हूँ? मैं फायर के समान हूँ, मैं आग के जैसा हूँ। तो दोनों हैं वो एकदम से अपोजिट उनका व्यवहार बताया गया है। अब यहाँ पे देखो वो क्वेश्चन कर रहा है कि how comes it then that this her cold so great. यहाँ पे एलिट्रेशन को यूज में लेते हुए, एलिट्रेशन एक फिगर ऑफ स्पीच है, तो उसको यूज में लेते हुए पोइट ने बताया है कि how comes it then that this her cold so great, कि किस प्रकार से उसकी जो कोल्डनेस है, उसकी जो ठंडक है, वो इतनी ज़्यादा हो गई है जो कि इज नॉट डिसोल्व, डिसोल्व मतलब जो पिघल नहीं रही है, through my so hot desire, कि मेरी जो इतनी अधिक जो मेरी उसके प्रति डिजायर है, इतना अधिक जो मेरा लव है उस अपनी बिलव्ड के प्रति, या इतना ज़्यादा जो मेरा भावनात्मक जो लगाव हो चुका है अपनी प्रेमिका के प्रति, उस लगाव से, उस प्रेम से भी उसकी जो ठंडक है वो पिघल नहीं रही है, उस वो कम नहीं हो रही है। मतलब इतनी क्रूर हृदय, इतनी भावना शून्य वो कैसे हो गई, जो मैं उससे इतना अधिक प्रेम करता हूँ और फिर भी वो उससे पिघल नहीं रही है, उसके अंदर कोई इमोशंस नहीं आ रहे हैं, मेरे प्रति उसका भी कोई प्रेम से भरा हुआ कोई प्रत्युत्तर नहीं आ रहा है, कोई जवाब नहीं दे रही है वो। तो इतनी वो कोल्डनेस से भरी हुई, इतनी वो एकदम रफ हार्टेड है वो हो गई, इतनी कठोर हृदय से परिपूर्ण वो कैसे हो गई है। आगे पॉइंट बताते हैं कि बट हार्डर, देखो उसकी जो कोल्डनेस है, उसकी जो हार्डनेस है वो कम नहीं हो रही है, वो पिघल नहीं रही है, बल्कि क्या हो रहा है, Harder grows the more I her entreat, बल्कि वो क्या हो रही है, और ज़्यादा हार्डर हो रही है, और ज़्यादा कठोर हो रही है वो। जैसे मैं उससे एंट्रीट करता हूँ ना, जैसे ही मैं उससे अपना प्रेम है वो मैं दिखाता हूँ, अपना लगाव दिखाता हूँ, मैं उससे एंट्रीट करता हूँ, उस मतलब उसका मैं जैसे ही स्वागत करता हूँ, उससे मैं अपना बिहेवियर शो करता हूँ, अपना प्रेम उससे जब मैं दिखाता हूँ, उसके प्रति अपने लगाव को जब मैं दर्शाता हूँ, तो वो क्या हो रही है, और ज़्यादा हार्डर हो रही है, वो पिघल नहीं रही, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, बल्कि वो क्या हो रही है, और ज़्यादा वो हार्डर है वो हो रही है, और ज़्यादा कठोर वो हो रही है, कठोर हृदय से परिपूर्ण वो हो रही है। और how comes it that my exceeding heat, कि मेरी जो एक्सीडिंग हीट है, मतलब मेरा जो बढ़ता हुआ जो प्रेम है, प्रेम की जो गर्मी है, उससे उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। इज़ नॉट डिलेड, वो डिलेड मतलब जो लेसन, यहाँ पे ये देखो D E L A Y E D है, इज़ नॉट डिलेड कि वो कमी नहीं कर रही, मेरी जो एक्सीडिंग हीट है, मेरी जो बढ़ती हुई गर्मी है, प्रेम की जो गर्मी है, जो इतनी ज़्यादा मेरे अंदर भर गई है, वो कम नहीं कर रही है। By her heart frozen cold, कि उसके जो हृदय के अंदर जो जमी हुई बर्फ़ है, मतलब उसका जो हृदय एकदम से जो जम गया है, उसके अंदर कोई प्रेम की कोई जगह ही नहीं है। इतना कठोर, इतना ठंडापन जो उसके हृदय में हो गया है, जमा हो गया है, वो मेरी इस बढ़ती हुई गर्मी से कम ही नहीं हो रहा है। जबकि क्या काम होता है, आग का काम होता है बर्फ़ को पिघलाना, लेकिन ये बोल रहा है कि मैं एकदम आग के समान हूँ, मेरे प्यार की गर्मी आग के समान है, लेकिन वो बर्फ़ के समान जमी हुई है, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, वो कम नहीं हो रही, उस पर कोई आ, मेरे प्रेम का कोई असर ही नहीं हो रहा है। तो ऐसा यहाँ पे पोइट है वो बता रहे हैं। But that I burn much more in boiling sweat and feel my flames augmented manifold. तो यहाँ पे पोइट बताते हैं कि but that I burn much more, कि मैं और ज़्यादा जल रहा हूँ इन बॉइलिंग स्वीट, मतलब मैं, मैं और ज़्यादा जलती हुई अग्नि में मैं जल रहा हूँ, मेरे अंदर प्रेम की भावना और अधिक बढ़ रही है, जो प्रेम की आग है वो मेरे हृदय में और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। एंड फील माई फ्लेम्स, और मैं फील करता हूँ, मैं महसूस करता हूँ कि जो फ्लेम्स है, आग की जो लपटें हैं, वो ऑगमेंटेड, ऑगमेंटेड मतलब इकट्ठी हो गई है, मैनीफोल्ड, मैनीफोल्ड मतलब कई गुना, कि मेरे अंदर जो आग की लपटें हैं वो कई गुना अब जमा हो गई है, ऐसा मैं महसूस करता हूँ। मतलब मेरे अंदर जो प्रेम की आग है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, जबकि मेरी बिलवड पे इसका कोई असर नहीं हो रहा है, वो उसकी कोल्डनेस को पिघला नहीं रही है, उस पर मेरे प्रेम का कोई असर नहीं हो रहा है, जबकि उस पर फ़र्क पड़ना चाहिए, क्योंकि आग का काम होता है बर्फ़ को पिघलाना। और वो पोइट क्या बोलते हैं कि मेरे अंदर तो प्रेम की जो लपटें हैं, आग की जो लपटें हैं, प्रेम रूपी आग की जो लपटें हैं, वो कई गुना बढ़ गई है। यहाँ पे पोइट ने मेटाफर को यूज में लिया है।
तो देखो जो ऑक्टेव है, जो स्टार्टिंग में देखो आठ लाइन का ये स्टेंजा है, आप काउंट कर सकते हो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो ये जो आठ लाइन का स्टेंजा होता है वो ऑक्टेव होता है। ऑक्टेव की जो राइम स्कीम है वो क्या है, A B A B B C B C. अब देखो नीचे सिक्स लाइन का स्टेंजा आएगा, उसकी राइम स्कीम क्या है अपन वो देखेंगे। आप काउंट कर लो, लाइन चाहिए one two three one two three, तो A B A B B C B C. अब यहाँ पे देखो मैनीफोल्ड जो था, कोल्ड था, कोल्ड से टोल्ड है वो मैच कर रहा है। तो कोल्ड को हमने राइम स्कीम में कौन सा वर्ड दिया था, अपन ने सी दिया था, तो टोल्ड भी क्या रहेगा, सी में रहेगा। अब जो ये Ice है नीचे वाली लाइन में क्या है, हार्डन Ice, तो ये Ice है वो एक अलग वर्ड आ गया, अलग प्रोनाउंसिंग वर्ड आ गया जो ऊपर किसी से मैच नहीं कर रहा, तो इसको हम नेक्स्ट वर्ड देंगे, क्या देंगे, डी। अब ये टो, टोल्ड और कोल्ड सेम है तो यहाँ पे सी हो गया, और Ice एंड डिवाइस सेम है तो यहाँ पे इसको हमने बोल दिया डी। अब माइंड और काइंड ये सबसे अलग है और दोनों सेम भी है, तो इन दोनों को हमने दे दिया ई ई। तो टोटली इसकी राइम स्कीम क्या हो गई, A B A B B C B C C D C D E E. तो ये इसकी राइम स्कीम हो गई। और आपको ये भी ध्यान में रखना है कि ये जो सिक्स लाइन का स्टेंजा होता है वो उसको सेस्टेट बोला जाता है, और ये बात मैंने sonnet में अच्छे से बताई हुई है, प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हो। आगे पढ़ते हैं अपन। What more miraculous thing may be told. तो यहाँ पे जो पोइट है वो रिटोरिकल क्वेश्चन के रूप में यहाँ बोलते हैं कि what more miraculous thing may be told, कि यहाँ पे कितनी ज़्यादा जो मिरेकुलस मतलब जो वंडरफुल जो चीज़ें हैं वो बताने वाली है, कि कितनी सारी अद्भुत आश्चर्य से भरी हुई चीज़ें हैं वो मैं यहाँ पे बताऊँगा, यहाँ पे बताने वाली चीज़ें हो रही हैं। कैसे हो रही है, the fire, कि जो आग होती है विच ऑल थिंग्स मेल्ट, कि वो सारी चीज़ों को क्या कर देती है, मेल्ट कर देती है, पिघला देती है। आग का काम क्या होता है, हर एक चीज़ को पिघला देना, क्यों बर्फ़ को पिघला देती है और आ, मतलब एकदम जो आ, जो टाइट जो आ, कोई धातु होती है आ, उसको भी क्या कर देता है ये आग है वो पिघला देती है। तो आग का काम क्या है, विच ऑल थिंग्स मेल्ट, कि वो हर एक चीज़ को मेल्ट कर देती है, पिघला देती है। शुड हार्डन Ice, वो क्या कर रही है, Ice को और ज़्यादा हार्डन कर रही है, मतलब बर्फ़ को और ज़्यादा जमा रही है, उसको टाइट कर रही है। क्यों, उसकी प्रेमिका का लव है वो एकदम Ice के जैसा बताया उन्होंने, तो उसका प्रेम है जो उसकी जो Ice है उसको और ज़्यादा वो हार्डन कर रही है। एंड Ice, और जो बर्फ़ होती है, बर्फ़ का काम क्या होता है, किसी चीज़ को ठंडा करना, जमाना। तो ये जो Ice होती है जिसका काम ठंडा करना होता है, विच इज कंगिल्स <clears throat> विथ सेंसलेस कोल्ड, जो कि क्या कर देती है, हर एक चीज़ को वो जमा देती है। सेंसलेस मतलब इंद्रियों से रहित जो चीज़ होती है उसको बोलते हैं, कंगील मतलब जो जमी हुई होती है। तो आइस क्या करती है, हर एक जमी हुई चीज़ को वो ठंडा कर देती है, मतलब कोई भी गर्म चीज़ होती है उसको वो ठंडा कर देती है। ये काम आइस का होता है। तो वो क्या करिए, should kindle fire by wonderful device. तो वो अपनी वंडरफुल डिवाइस से, जो बर्फ़ है वो अपनी अद्भुत डिवाइस से, उपकरण से, यंत्र से आग को प्रोड्यूस कर रही है, और ज़्यादा आग को प्रोड्यूस कर रही है, मतलब आग बढ़ा रही है। जो बर्फ़ है वो आग को क्या कर रही है, बढ़ा रही है। जबकि बर्फ़ का काम क्या होता है, आग को शांत करना, लेकिन यहाँ पे बर्फ़ है वो आग को बढ़ा रही है। तो दोनों अपोजिट वर्क कर रहे हैं। तो ये जो मिरेकल्स चीज़ है वो उन्होंने बताई है पोएट ने। अब देखो आगे क्या बताते हैं वो, Such is the power of love is gentle in gentle mind that it can alter all the course of kind. तो यहाँ पे उन्होंने प्रेम की शक्ति को बताया कि such is the power of love, कि ये प्रेम का ही पावर है, प्रेम का ही एक प्रेम की ही शक्ति है। प्रेम है वो सबसे पावरफुल होता है, तो प्रेम की शक्ति ही है जो जेंटल माइंड में, मतलब हर एक मनुष्य के अंदर ये प्रेम की पावर ही एक ऐसी चीज़ होती है जो कि क्या कर देती है, इट कैन अल्टर, वो अल्टर कर देती है, चेंज कर देती है all the course of kind, कि हर प्रकार की जो चीज़ें होती है, हर प्रकार के जो आ, मतलब जितनी भी इस वर्ल्ड के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको सिर्फ प्रेम की शक्ति ही एक ऐसी चीज़ है जो चेंज कर सकती है। प्रेम ही सबको बदल सकता है। जैसे बर्फ़ और आग ने अपना काम है वो अपोजिट रूप से करना शुरू कर दिया है। तो आई होप आपको ये जो पोएम है वो क्लियर हो गई, आपको अच्छे से समझ में आ गई। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो, कुछ पूछना हो, ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर कीजिए। Okay, bye, have a nice day.